हेलो काईस, वेलकम को मैं यूटूब चनल, इस वीडियो में मैं आनबॉक्सिंग करने हो लोग नॉइसबट वी एच्ट वहन्रेड बन जो कि रिसेंटली वन विक पहले यह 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 बड रांच हुआ है तो आप भी सोचूए कि अच्छा से यह यह बड पर्चेस करने के ल साउंड कॉलिटी और लास्ट वन विक से मैं यूज कर रहा हूं मेरा एक्स्प्रियंस भी में शेर गरूँगा कुछ इस टैप का बॉक्स है सामने नॉइस और बड वीच टूहन्रे जो की ब्रांडिंग दी गई है बैक साइड में कुछ फीचर में शेने फूल टच कंट्र दोल है 6 mm ड्राइवर यह प्राइज में आपको 6 mm ड्राइवर तक ही देखने को मिलेगा डूल एक वैलकम कार्ट देखने को मिल जाएगा उसके बाद में इसे कैसे सेट अप करना है वह बताए गया और फिर एक यूजर में यूजर में में इसके अंदर फंक्शनल्टी बता कुछ इस टाइब के सपंच भी है और यह है हमारा येरबर्ड और साथ में आपको असेसरी का बॉक्स अलग से दिया गया है बाकी बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं बॉक्स को मैं रख देता हूँ साइड में इस येरबर्ड के अंदर ये बैनिफिट है सी टाइप के दूर सकते हो आपको ब्ली कराइब के दूर में की जरुद नहीं को अ आपको कीन के बुड़ के कबल की बात करें तो ठीक है आरांट इंसे park देता ह contributing मिल अ मिलते कुछ अधिस साथ में अलगल साइब ऑगन सामनी के और noise की branding है, back side में C type charging port है, इधर एक LED indicate करी कि जबी भी हमारे airbird चार्ज होना start हो जाएगे, और नीचे के side में इनके कुछ manufacture details दिये गए है, बाकी ये case के ओपर कुछ भी नहीं है, quality की बात करें, overall पूरी plastic quality में बनाया हुआ है, plastic की quality बहुत ही premium है, matte और glossy finish के साथ में तो बहुत ही अच्छा texture case का है, so airbird को में निकालता हूँ side में, अंदर के side से आपको इधर magnet charging support दिया गया है, और इस type से अंदर के side से overall design है, तो इसे में रख दे तो side में, अब हम बात करते है, earbird के, तो ये tall type earbird है, जिस तरह apple के earbird आते है, फिर आपने earphone के wire वाले देख र देना है, charging को start करने के लिए, जब starting में आएगे, तो ये हमारे sticker लगे रहेगे, so मैं करीब से show कर देता है, इनका design जिसे कि आपको समझने में easy पड़े, तो power on करना बहुत ही simple touch करके, आपको hold करके रखना है, तो ये power on हो जाएगे, power on के बाद में, इधर light indicate होईगी, तो जि जारी भी है की नहीं, ये पता रहना ज़रूरी है, तो अब आप जो recording सुनने वाले हो, मैंने इस earbud से ही record किया है, तो आप जो recording सुन रहे हो, ये मैं noise bird vs 201 से record कर रहा हूँ, तो कुछ इस type की mic quality, इतना background का noise remove होएगा, और इतने clear voice सामने आले बंदे के पास में जाएगी, so I hope 6mm का ही driver यूज़ कया गया, तो sound quality आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी, base quality हो गई, music quality हो गई, तो आप जैसे कोई भी normally काम के लिए आप यूज़ करना चाहते हो, music को गईरा normal सुनते हो, तो आपके लिए जो कि ये perfect earbud रहे हो, और आप बहुत ही ज्यादा music को गईरा सुनते इदर red color की light indicate करेगी, back side में, red color की light indicate करेगी, जब इसके अंदर earbud चार्ज हो रहे रहे हो, अब battery life की बात करें, तो total हमें 14 hour case पूरी battery life provide करता है, 4.5 hour जो की claim किया गया है, single earbud के अंदर पर मैंने इसे use किया, तो 4 hour तक ही आपको single earbud के अंदर battery life है, इसके बाद में इसके purchase कलो 2000 के नीचे का, जितना box पे mention करेगे, इससे 10 ये 15% कम ही रहेगा, अब charging की बात करें, around 1.5 घंटे में complete case चार्ज हो जाता है, कोई भी firewood के charge से आप charge कर सकते हो, इसके अंदर कोई भी fast charging support नहीं है, अब fast charging के थुरू भी charge करोगे, same time लगेगा, normal charge के थुरू भी charge करोगे, तो same time ही लगेगा, आप functionality के बारे में, तो touch करने पे आपको क्या क्या functionality देखने को मिल जाएगी, तो touch करने पे आप जो की video play and pause कर सकते हो, call attain और cut कर सकते हो, double tap पे next video के और move हो सकते हो, right वाले पे, left वाले पे double tap करोगे, तो previous video के और move हो सकते हो, पर noise वाले earbud के अंदर आपक करकर रोकर हो, तो volume जादा होएगा, तो ये advanced functionality है, noise वाले earbud के अंदर है, as compared to कोई भी ये price range में, आपको volume कम जादा का touch sensor के अंदर functionality नहीं देता है, so मैंने इस earbud के बारे में आपको सभी चीछी detail में बता दिये, कुछ भी चीज में भूल गया रहा हो, तो आप मुसे comment section में सकते हो, तो ये मैंने amazon से purchase किया था, 1199 रुपिस में और amazon पर जो की different different seller है, same year but कोई 1299, 1499 का sale कर रहा है, जो seller से मैंने purchase के, उसके link description में मिल जाएगी, और मैने जब purchase क्या offer भी था, तो हो से कि आपको भी comprise में मिल जा, तो आप एक बार description ज़रूर चेक कर लेना, और ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, और बें इंडिस्टिंग वीडियो चीए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, तो thank you so much watching this video.